तो दोस्तों जिस laptop का तुम्हें बेसब्री से इंतजार था फाइनली वो हमारे पास आ चुका है primebook 4G। ये जो laptop है ना, ये एंड्रॉइड का मोस्ट अफोर्डेबल laptop है एंड बहुत सारे अच्छे स्पेक्स के साथ ये laptop आता है। क्या है वो स्पेक्स वो आपको वीडियो में आगे पता चल जाएगा। बॉक्स के फ्रंट में primebook 4G की ब्रांडिंग है, इस साइड इसके कुछ की फीचर्स हैं एंड इस साइड इसके प्राइस की डिटेल है। अब बॉक्स को ओपन करते हैं।
मेन बात, ये laptop Made In India है एंड प्राइम ओएस इसके अंदर आता है। अब इसको हटाते हैं, ये हो गया हमारा बॉक्स ओपन, इसको साइड में करते हैं। यह है यूजर मैनुअल, इसको आप डे टू डे यूजेज में यूज कर सकते हो कि कैसे यूज करना है। यहाँ पर इसके कुछ शॉर्टकट्स दिए हुए हैं, इनको आप डेली लाइफ में काफी यूज कर पाओगे और आपके काफी काम आएंगे। इसको भी साइड में रखते हैं। यह है हमारा laptop. Laptop ये हो गया भाई, ये आ गया हाथ में, काफी लाइट वेट सा है। अब इसको देखते हैं बाद में। और यहाँ पर आपको ये बोट की एक एक्स्ट्रा ईयरफोन मिलती है, इनका बोट के साथ कोलैबोरेशन है, तो यहाँ पर आपको ये ईयरफोन मिल जाएंगी। यह है हमारा चार्जर।
तो भाई ये है हमारा प्यारा सा laptop. इन हैंड फील इसकी काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी सॉफ्ट सी फील आ रही है और काफ़ी लाइट वेट laptop है। बीच में आपको primebook का लोगो मिलता है और ये पूरी की पूरी मैट फिनिश के साथ आता है। अब इसको करते हैं ओपन और इसको रखते हैं साइड में।
मैं आपको इसके कुछ पोर्ट्स के बारे में बताऊं तो इधर यूएसबी टाइप ए पोर्ट है, 3.5 mm का जैक इसमें आप लगा सकते हो। यहाँ पर आप लोग मेमोरी कार्ड लगा सकते हो और इधर आप लोग सिम कार्ड लगा सकते हो। और ये दोनों बातें मुझे इस laptop की काफी बढ़िया लगी। इस साइड आपको यूएसबी टाइप ए का एक और पोर्ट मिल जाता है, ये चार्जिंग पोर्ट है और यहाँ पर ये एचडीएमआई पोर्ट मिलता है। पोर्ट आपको सारे मिल जाएंगे, पोर्ट में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। जो जरूरी पोर्ट होते हैं वो आपको इसके अंदर मिल जाते हैं।
मीडियाटेक का प्रोसेसर इसमें लगा है और प्राइम ओएस पर यह laptop आता है जो बेस्ड है Android 11 पर। दूसरी साइड आपको कॉन्टैक्ट डिटेल मिलेंगी कस्टमर सपोर्ट के लिए। चलो अब इसको बूट करते हैं। Primebook powered by Prime OS. Prime OS भी एक अच्छा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो आपको बूटिंग में एक विंडोज जैसा एक्सपीरियंस देगा। अब आगे बढ़ते हैं, फटाफट से प्रोसीड करते हैं। तो हमारा laptop ओपन हो चुका है और यहाँ पर आपको अच्छा सा वॉलपेपर मिल जाता है। नीचे आप कॉर्नर पर क्लिक करोगे तो इसके अंदर जितनी भी ऐप्स आती हैं वो सब आपको इसके अंदर दिखाई देंगी। ऐप स्टोर पर क्लिक करके आप एंड्रॉयड की सारी की सारी ऐप्स को डाउनलोड कर सकते हो और रिकमेंडेशन में आपको बिल्कुल सही ऐप मिलेगी, कोई भी फालतू की रिकमेंडेशन यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगी। और सबसे बढ़िया बात, अगर आप लोग स्टूडेंट हो तो आई प्रेप का Subscription आपको 12 महीनों के लिए बिल्कुल फ्री में मिलेगा और इसमें 6 महीनों के लिए एमएस ऑफिस का Subscription फ्री में मिलेगा and no cost EMI up to 24 months. इसमें फोर जीबी की L P D D R three वाली रैम है और सिक्सटी फोर जीबी का यू एम एम सी वाला स्टोरेज टाइप है, जिसको आप वन ट्वेंटी एट जीबी तक एक्सपेंड कर सकते हो। अकॉर्डिंग टू प्राइस ये रैम एंड स्टोरेज का कॉम्बिनेशन बिल्कुल ठीक है। ऐप ओपनिंग और क्लोजिंग में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी and day to day uses में ये laptop आपका काम आराम से हैंडल कर लेगा। इसमें मीडियाटेक का प्रोसेसर लगा है और प्राइम ओएस इसमें आता है जो बेस्ड है Android 11 पर। अब इसकी परफॉर्मेंस के बारे में बताऊं तो मैंने इसके ब्राउजर में 5 टैब एक साथ ओपन किए हैं और इन पांचों में एक के बाद एक पर स्विच करने में बिल्कुल भी डिले नहीं होता। मैंने इसमें टेम्पल रन गेम को डाउनलोड किया और गेम प्ले आपके सामने है। परफॉर्मेंस बिल्कुल मुझे अच्छी मिली, कोई भी लैग इशू यहाँ पर मुझे देखने को नहीं मिला। तो भाई परफॉर्मेंस मुझे इस laptop की बिल्कुल ठीक लगी एंड परफॉर्मेंस के अंदर आपको इस laptop में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। इसमें आप 4G सिम लगा सकते हो, जो मुझे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर लगा एंड सिम लगी है तो कॉलिंग पर भी आप लोग बात कर पाओगे। कीबोर्ड सच में मुझे इस laptop का बहुत ही अच्छा लगा। मेरे हाथ के हिसाब से इसके कीबोर्ड का साइज बिल्कुल परफेक्ट है और जितना मैंने इसको यूज किया उसमें मुझे टाइपिंग के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं आई एंड ट्रैक पैड का जो साइज है वो भी बिल्कुल ठीक है। अब इसकी डिस्प्ले की तरफ देखो, इसमें 11.6 इंच की एचडी डिस्प्ले लगी है और इसकी डिस्प्ले के व्यूइंग एंगल्स बिल्कुल ठीक है। मैं इसको पिछले पाँच छह दिनों से यूज कर रहा हूं, मुझे इसके डिस्प्ले के कलर्स काफी बढ़िया लगे एंड आउटडोर के हिसाब से भी इसकी डिस्प्ले की ब्राइटनेस ओके है। अब चाहे आप लोग इसमें मूवीज देखो या फिर ऑनलाइन स्टडी करो या फिर मीटिंग अटेंड करो, आपको इसकी डिस्प्ले के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। एक बार फुल चार्ज करने पर इसमें आपको आठ घंटे तक का बैटरी बैकअप मिल जाएगा और मैं आप लोगों को बता दूं आठ घंटे का बैटरी बैकअप एक laptop के लिए काफी ज्यादा माना जाता है। अब जो इसका कैमरा है उसकी क्वालिटी आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो।
तो भाई ये है इसके कैमरा की क्वालिटी। आप लोग मुझे कमेंट में जरूर बताना आपको इसके कैमरा की क्वालिटी कैसी लगी। मुझे इसके कैमरा की क्वालिटी बिल्कुल डिसेंट लगी और ऑडियो क्वालिटी भी आप लोग सुन सकते हो।
अब बात आती है पैसों की, तो फ्लिपकार्ट पर इसके 464 वाला मॉडल 16,990 का आता है, बट primebook की तरफ से 1000 का स्टूडेंट डिस्काउंट है और कुछ और ऑफर अप्लाई करने के बाद ये laptop आपको 15,000 के आसपास पड़ जाएगा। एंड एट दिस प्राइस ये laptop अपने आप को पूरी तरीके से जस्टिफाई कर देता है। ये ऑफर सिर्फ लिमिटेड टाइम तक है। तो मैंने पूरी बातें primebook 4G के बारे में आप लोगों को बता दी। अगर आपका बजट 15,000 के आसपास है और आप स्टूडेंट हो, ऑनलाइन क्लास ज्यादा लेते हो या फिर आप लोग ऑनलाइन मीटिंग ज्यादा अटेंड करते हो, तो ये laptop आपके बजट में बिल्कुल फिट रहेगा। तो भाई ये है पूरी कहानी primebook 4G की। आपको ये laptop कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। आई होप ये वीडियो आप लोगों को काफी बढ़िया लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड अगर आपका कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं।